जहिन सांत्यों स्वागत है आपका अपना चैनल The Army Classes में जैसे कि आप सभी को पता है हर सुबह सारे 8 बज़े ही चैनल पर Army की Life Class उते है तो आज के Life Class में जो होगा वे इंडियन Army GD का Original Question Paper होगा जो के 2017 का होगा तो आज का वीडियो आपको लिए बहुत संदार होगा वीडियो बताना है तो बढ़ेंगे आज के First Question की ओर और First Question आप लोगों से पूछा है The President of India can nominate how many members of the राजसभा यानि कि भारत का राष्ट पती जो है वो कितने सदस्यों को राजसभा में मनोनित कर सकता है यानि कि भारत का राष्ट पती जो है वो कितने सदस्यों को राजसभा में च चुन सकता है कहने का मतलब यह है तो जल्दी से इस कोचन का राइट एंसर बताएगा तो भारत का राष्ट पती जो है वो बारस सदस्यों को राजसभा में चुन सकता है यानि कि इस कोचन का राइट एंसर जो होगा वो option number C होगा अगर आप से सवाल ऐसे पूछ दिया उसकी सुरुआत किस ने की थी आप लोगों को बतना है कि चिपको अंदुलन की सुरुआत की थी वो सुंदर राल बैहु गुना ने की थी यानि किस कोचन का राइट एंसर जो होगा वो option number A होगा तो बरहेंगे तीन नंबर कोचन के और तीन नंबर कोचन आप लोगों से प तेन नंबर कोचन की थी यानि कि तीन नंबर कोचन का राइट नंबर कोचन आप लोगों से पूछा है तो बरहेंगे तीन नंबर कोचन के और तीन पी बी संदू is associated with P.B. संदू जो है वो किस ख्यल के साथ जूरी है आप लोगको बतना है कि P.B. संदू का संबन जो है वो किस ख्यल से है तो जल्दी से इस कोचन का राइट एंसर बताइगा तो इस कोचन का राइट एंसर जो होगा वहció पूछन के वह आप लोगों से पूछा है तो सबसे पूराना वेद जो है वह रीग वेद है यनिकि इस कोचन का राइट एंसर जो होगा वह आपसान नंबर होगा तो बहेंगे साथ नंबर कोचन के और साथ नंबर कोचन आप लोगों से पूछा है common wealth game 2018 will be held in which country यानि कि राष्ट मंडल खेल 2018 का राष्ट मंडल खेल तो इस कोचन का राइट एंसर जो होगा वह आपसान नंबर C होगा यानि कि इस टेलिया में जो हुआ था 2018 का राष्ट मंडल खेल हुआ था तो बहेंगे 8 नंबर कोचन के और 8 नंबर कोचन आप लोगों से पूछा है पारादी पोट इस इन वी चस्टेट यानि कि पारादी पोट जो है वो किस राज में इस्तित है आप लोगों को बतना है तो पारादी पोट जो है वो उईसा र मोटुव है यहारँ का हर जन्ःता है अ करा नहारी को,शन कंधेल कrole करें, तो क्यूसों को तो बहुत अच्या है amnesty यानि कि amnesty international का मुख्याले है वो कहां पर है आप लोगों को बताना है कोच्चन बहुत यह अच्छा है तो अमिनेश्टी इंटरनेशनल का मुख्याला जो है वो लंदन में हैने कि इस कोच्चन का राइट एंसर जो होगा वो अप्सन नंबर सी होगा अगर आप से सवाल पूछ ले जाए कि युवे नो है ने कि युवे तालिस में हुआ था इसको भी आप लोगों को ध्यान में रखना है तो बहुत जबर दस नंबर कोच्चन के और दस नंबर कोच्चन आप लोगों से पूछा है इंडियन फ्रीडम फाइटर इज नौन एज सेरे पंजाब यानि कि किस भारतिये 173 से लानी को सेरे पंजाब क के नाम से जाना जाता है कोच्चन बहुत जबर दसता है जल्दी से इस कोच्चन का राइट एंसर बताएगा कि सेरे पंजाब के नाम से किन है जाना जाता है तो सेरे पंजाब के नाम से जाना जाता है वो लाला लाजपत राय को जाना जाता है यानि कि इस कोच्चन का नमबर कोचन आप लोगों से पूछा है वाज फॉस्ट इंडियन टू बी हॉंडर विद ऑस्कर आवाड यानि कि ऑस्कर पुरुषकार से समानित होने वाले पहले भारती ये कौन थे कोचन बहुत ये अच्छा है जल्दी से इस कोचन का जल्दी से इस कोचन का राइट एंसर बताईगा उस्टेटिक rafाइबर जो कहते है वो फाइबर जो होता है इसे दोड़ा निर्मित किया जाता है जैसे आप लोगको ही बजारिया दुकान में जाते होंगे तो आपको दिखाई देता हुगा कपरा जो होता है वो नाइलन का होता है रियोन का होता है सिल का होता है तो इस कोचन का राइट एंसर आपको मालुम चल गया होगा कि इसका राइट एंसर क्या होगा तो इस question का right answer जोगा वो option number B यानि कि रियोन हो गया यानि कि जो रियोन है वो synthetic fiber यानि कि मनुस द्वारा बनाया गया है तो बनेंगे 13 number question के और 13 number question आप लोगों से पूछा है Who is known as father of nation यानि कि राष्टपिता के रूप में किसे जाना जाता है आप लोगों को बतना है तो राष्टपिता के रूप में जो जाना जाता है वो महातमा गांधी को जाना जाता है यानि कि इस question का right answer जोगा वो option number A होगा तो बनेंगे 14 number question को 14 number question बहुत ची अच्छा question आप लोगों से पूछा है In which state is तारापूर निकोलियर power station located यानि कि तारापूर परमानू उर्जा station जो है वो किस राज़ में इस्तित है आप लोगों को बतना है तो जल्दी से इस question का right answer बताएगा तो तारापूर परमानू उर्जा station जो है वो महाराष्टा में इस्तित है यानि कि इस question का right answer जो होगा वो option number यह होगा तो बनेंगे 15 number कोचन को को बनर 15 number कोचन आप वोगों से पूछा है ़इर इस दा फेमाइस दक्षी नेश्वर काली temple located इन इंडिया यादि कि भारत में प्रसिध्दख्प्षी नेश्वर काली मंदिर जो है वो कहाँ पर इस्तित है आप लोगों को बताना है तो भारत के पर सिद्धर्षी नेश्वर काली मंदिर जो है वो कुल कता में इस्तित है यानि कि इस कोचन का राइट एंसर जो होगा वो आपसा नमबर भी होगा तो इस्ति के साथ आप लोग का परसंद समापत हुआ तो बहेंगे जेरल साइन्स की तरह सोजनर साइन्स का 16 नमबर का कोचन आप लोगों से पूछा है विच लेंस इस इुदिन सिमफल माईक्रो असकोप यानि कि सरल माãyक्रो असकोप में किस lens का उपयोग या परयोग किया जाता है question बहुत ये अच्छा है जल्दी से इस question का right answer बताईएगा तो microscope में जो मतलब कि सरल microscope में जो lens परयोग किया जाता है वो convex mirror होता है यानि कि convex lens होता है यानि कि उत्ता lens इस question का right answer हो जाएगा तो भरेंगे 17 number question की और 17 number question आप लोगों से पूछा है what happens to the color of litmus paper when you put a drop of acid on litmus यानि कि litmus paper का रंग क्या होगा जब आप उस पर acid की एक बूंद डालेंगे तो जल्दी से इस question का right answer बताईगा question बहुत ये अच्छा है 2017 का एक्जाम में भी पूछा गया है यानि कि इस question का right answer जो होगा वो option number C होगा तो भरेंगे 18 number question की और 18 number question आप लोगों से पूछा है which one of the following is not a mammal यानि कि ने में लिखित में कौन सा अस्थन पाई नहीं है question बहुत ये अच्छा है जल्दी से इस question का right answer बताईगा तो मतलब कि इसमें से कौन सा mammal नहीं है तो इसमें से जो है वो shark mammal नहीं है यानि कि इस question का right answer जो होगा वो option number B होगा तो भरेंगे 19 number question की और 19 number question आप लोगों से पूछा है how long does it take light from the sun to reach to the earth यानि कि सुर के परकास पिरित्वी तक पहुँचने में कितना समय लगता है आप लोगों को बतना है तो सुर के परकास पिरित्वी तक पहुँचने में जो time लगता है वो 8 minute 20 second का लगता है यानि कि इस question का right answer जो होगा वो option number C होगा तो भरेंगे 20 number की और 20 number question आप लोगों से पूछा है which of the following is not a electromagnet wave आप लोगों को बतना है तो इसमें से जो है वो heat radiation जो है वो एक विधूत चुमबक ये तरंग नहीं है यानि कि इस question का right answer जो होगा वो आप सा number B होगा किस number question आप लोगों से पूछा है what is the percentage of lead in lead pencil यानि कि lead pencil के सीसे का परतिसत कितना होता है आप लोगों को बतना है तो lead का जो pencil का सीसे का percent जो होता है वो 0% होता है यानि कि इस question का right answer जो होगा वो option number A होगा तो बरहेंगे 22 number question के और 22 number question को ध्यान से देखिएगा 22 number question आप लोगों से पूछा है which one of the following color has the largest way of length यानि कि ले में लेकित में से किस रंग में सबसे लंबी तरंग धैर होती है आप लोगों को बतना है तो lal में जो होता है वो सबसे लंबी तरंग धैर होता है यानि कि इस question का right answer जो होगा वो option number D होगा तो बरहेंगे 23 number question के और 23 number question आप लोगों से पूछा है at what temperature volume of gas become manageable बल यानि किस ताप मान पर gaso का मातरा न गन्य हो जाता है यानि कि नहीं गिन सकते है आप लोगों को बतना है जो 0 Kelvin मतलब कि 0 Kelvin पर होता है हम लोग gaso की मातरा का गन्य है नहीं कर सकते है यानि कि इस question का right answer होगा वो option number D होगा तो बरहेंगे 24 number question के 24 number question पूछा है with the name of the outermost layer of the earth यानि कि प्रिथवी की सबसे बाहरी परत का नाम आप लोगों को बतना है कि प्रिथवी का बाहरी परत का नाम क्या है तो प्रिथवी का बाहरी परत का जो नाम है वो है crushed यानि कि इस question का right answer होगा वो option number B होगा तो बरहेंगे 25 number question के और 25 number question पूछा है with rising temperature the surface tension of liquid यानि कि ताप मान में ब्रिथवी एक तरल की सता का तनाव क्या होगा आप लोगों को बतना है तो ताप मान में ब्रिथवी एक तरल का सता का जो तनाव होगा वो degree यानि कि दस सांस होगा यानि कि इस question का right answer जो होगा वो option number B होगा तो बरहेंगे 26 number question के और 26 number question बोलने से पहले फिर आप लोगों से एक बार request है अगर आपने भी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज जल्दी से वीडियो को लाइक कर देना और दोस्तों के पास share कर देना इस number question बोलने से पहले मैं आपको बता दूँ कि देखे जो इंडियन आलमी जीडि का जो question paper होता है वो कोई मतलब कि hard नहीं होता है मेरा भाई आपको ध्यान में tension नहीं लेना है कि नहीं हाड होगा hard होगा कुछ hard नहीं होता है मेरा भाई आप लोग 2010 से लेकर के आपको original question paper में से मिल जाएगा तो देखिएगा 27 number question आप लोगों से क्या पूछा है बोला empire is the unit of यानि की empire की 1 जो क्या है आप लोग बताना है कि empire की 1 क्या है तो empire की जो 1 क्या है वो current है यानि कि इस question का right answer जोगा वो option number होगा तो बरहेंगा 28 number question की और 28 number question आप लोगों से पूछा है बिग बैंक थोरी is indicate of यानि की big bang सिधान्त का संकेत आप लोगों बताना है कि big bang का सिधान्त क्या है तो big bang का सिधान जो है वो है क्या तो विस्तार मतलब की दखिएगा universe का विस्तार करना है यानि की expanding universe है यानि की इस question का right answer जो होगा वो option number B होगा तो बरहेंगा 29 number question की और 29 number question आप लोगों से पूछा है cheap or of iron यानि की लोहे का मुख अईस्क आप लोगों को बताना है तो लोहे का मुख अईस्क जो होता है वो हे में tight होता है यानि की इस question का right answer जो होगा वो option number B होगा तो बरहेंगा आज के last question की और last question आप लोगों से पूछा है which an ultra top of carbon यानि की carbon का एक ultra top कौन सा है आप लोगों को बताना है चार आपके सामने option है जल्दी से इस option को पढ़िया और इसका right answer बताएगा तो carbon का एक ultra top जो होता है वो हीरा होता है यानि की question का right answer जो होगा वो option number A होगा तो आज का आपका test एक खतम हुआ आपको बताना है कि आपका इस test paper में कितना सही हुआ अगर आपने 2014-2016 और 2018 का question paper नहीं देखा है तो आपको link नीचे मिल जाएगा description box में और i button में वहां से आप लोग देख सकते हो और मैं आपको एक बात और बहुत इस class का पूरा PDF आप लोगों को video solution के साथ वो भी बिल्कुल free मिलेगा आपको telegram group में join हो जाना है या whatsapp group में join हो जाना है आपको link तीनों का नीचे मिलेगा तो देखिएगा आप लोगों से एक last में question पूछा जाएगा जिसको आपको comment box में इसका answer बताना है तो आप लोगों से पूछा है who built the Taj Mahal यानि कि Taj Mahal जो है वो किसने बनवाया था आप लोगों को इसका right answer comment box में बताना है तो मैं आज आपसे विदा लेता हूँ हर रोज परना है तो आपको इस चल को subscribe करके bell icon दबा लेना और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को like करके दोस्तों के पास share करना thanks for watching this video जय हिन जय भारत भारत माता की जय